माय डियर फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं नागौर ज़िले में आज जो पेपर हुआ है, पंद्रह तारीख को हिंदी का पेपर हुआ है टेंथ क्लास का। तो ये पेपर मैं डाल रहा हूँ ताकि आप लोग देख सकें कि आपका हिंदी का पेपर कैसा आया है। कुछ कह नहीं सकते क्योंकि तैंतीस ज़िले में तैंतीस तरह के पेपर बन रहे हैं। किसी में मॉडल पेपर जो मैंने सॉल्व कराया है वो आ जा रहा है और किसी किसी में कुछ कुछ क्वेश्चन मैच हो रहे हैं। जैसे मैंने दूसरे ज़िलों के आज कल पेपर डाले थे इंग्लिश के, उसमें से काफ़ी क्वेश्चन दूसरे ज़िलों में मैच हुए थे। तो चलिए इस क्वेश्चन पेपर को देख लेते हैं और आपको ज़रूरत है इस क्वेश्चन पेपर की तो आप आराम से इसको देख लीजिए कौन कौन से किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो यहाँ पर जो है खंड अ की बात करें तो यहाँ खंड अ में आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित अपठित गद्यांश को पढ़ करके आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो यहाँ पे प्रश्नों का उत्तर आपको देना क्या है कि पहले जो अपठित गद्यांश है इसमें लिखा गया है, भारतवर्ष पर प्रकृति की विशेष कृपा रही है, यानी कि ये जो आपका प्रकृति है इसकी बात हो रही है। यहाँ सभी ऋतुएँ अपने समय पर आती हैं और पर्याप्त काल तक ठहरती हैं। ऋतुएँ अपने अनुकूल फल फूलों का सृजन करती हैं। जो भी ऋतु होती है उसी हिसाब से हमारे जो खेतों में अन्न उगाए जाते हैं उसी मौसम में वो चीज़ें आती हैं। धूप और वर्षा के समान अधिकार के कारण, यानी कि धूप और वर्षा दोनों के समान अधिकार के कारण यह भूमि श्याम श्यामला यानी हरी भरी हो जाती है। यहाँ का नागाधिराज हिमालय कवियों को सदा प्रेरणा देता रहता है, दे रहा है और यहाँ की नदियाँ मोक्षदायिनी समझी जाती हैं या समझी जा रही हैं। यहाँ कृत्रिम धूप और रोशनी की आवश्यकता नहीं पड़ती। भारतीय मनीषी जंगल में रहना पसंद करते थे। प्रकृति प्रेम के कारण यहाँ, कारण ही यहाँ के लोग पत्तों में खाना खाना पसंद करते हैं। वृक्षों में पानी देना एक धार्मिक कार्य समझते हैं। सूर्य और चंद्र दर्शन नित्य और नैमित्तिक कार्यों में शुभ माना जाता है। यहाँ अतिथि को देवता माना जाता है। अतिथि अतिथि देवो भव जो है यहाँ पे लिखा गया है। तो इस तरह से ये पैसेज आया है। नागौर जिले का पेपर है पंद्रह तारीख का। इसमें कोई जो क्वेश्चन पूछे गए तो अगर हमने पैसेज पढ़ा है तो उसके हिसाब से हम आंसर भी दे सकते हैं कि भारत में मोक्षदायिनी स्वरूप माना गया है किसको, तो नदियों को माना गया है। इसी तरह से अतिथि देवो भव मूलतः किस देश की सभ्यता मानी जाती है, संस्कृति मानी जाती है, तो सभी को पता ही है भारत की संस्कृति है। और तीसरा जो है इसमें पूछा गया सदैव कवियों का कवियों का प्रेरणा स्रोत माना जाता है, किसको माना जाता है, हिमालय पर्वत को। लिखा हुआ है पैसेज में तो आप उसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद में दूसरा जो है यहाँ पर फिर से आपका पद्यांश है, वो गद्यांश था या पद्य यानी कविता है। इस कविता के माध्यम से आपको प्रश्न पूछे जाएंगे। तो शब्दों की दुनिया में मैंने हिंदी के बल अलग जगाए, इस तरह से ये पूरी की पूरी कविता है, आप इसको आराम से पढ़ सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर इससे जो प्रश्न रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके देख लेते हैं किस टाइप के क्वेश्चन आए हैं। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न कविता में कवि का स्नेह या प्रेम किसके प्रति व्यक्त हुआ है, ये आपको बताना है। दूसरा जो क्वेश्चन है, मैं काले पर हिंदू भारतेंदु की अमर विजय से क्या तात्पर्य है। उसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन है, कवि ने हिंदी को किसकी भाषा बताया है।
इसको आपको बताना है, ये प्रश्नों के उत्तर जो काव्यांश आपने पढ़ा है उसके बाद। उसके बाद में खंड ब आपका शुरू होता है, जिसमें आपका आया हुआ है यहाँ पर निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है। मैं सॉल्यूशन अभी नहीं बता पाऊंगा क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन पेपर्स आ चुके हैं जिनको पहले आपको मैं डाल देता हूं ताकि आप लोग अपने एग्जाम्स की तैयारी कर लें, आपके एग्जाम्स अच्छे हो जाएं। उसके बाद में इन सभी क्वेश्चन पेपर्स के सॉल्यूशंस जो हैं हम देखेंगे और आपके मॉडल पेपर्स को सॉल्व करवा रहा हूँ, उनको ज़रूर देखना। आपका जो मेन टारगेट है मेरा, आपका फाइनल ईयर एग्ज़ाम है, जिसको मैं आपको कंप्लीट करा के दूंगा और बेस्ट से बेस्ट रिजल्ट आपका जो है कोशिश करूंगा कि आप लोग उसको पढ़ें और हर वीडियो को आप देखें ताकि आपको, क्योंकि सारे वीडियोस जो भी हैं आपके बुक से ही हैं, ऐसा नहीं है कि कोई आपके बुक से बाहर से कोई क्वेश्चन आ रहा है, सारे के सारे आपके बुक से ही जो क्वेश्चन है वही आ रहे हैं। देखिए, अपठित बोध को छोड़ करके, अपठित तो कभी भी किसी भी ज़िले में या किसी भी राज्य में अपठित कहीं से भी आ सकता है, कोई पता नहीं है, लेकिन जो आपके बुक के क्वेश्चन है वो बुक से ही आते हैं और बुक से बाहर आएगा तो उसका बोनस मार्क्स मिल जाएगा। तो आपको बुक के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको पढ़ने ही हैं और याद भी करने हैं, ठीक है। खंड ब में आपका कोरोना वायरस के ऊपर जो है आपको निबंध लिखना है, इक्कीसवीं सदी की महामारी। अथवा में अगर आप ये नहीं लिखना चाहते तो दूसरा लिख सकते हैं, कोरोना वायरस महामारी के सामाजिक आर्थिक प्रभाव में प्रस्तावना, कोरोना वायरस के लक्षण, बचाव के तरीके, कोरोना महामारी का सामाजिक आर्थिक, उसके बाद में यहाँ पर आपका है उपसंहार, ठीक है, और यहाँ पे सामाजिक आर्थिक प्रभाव जो है ये भी आपको बताना है। तो ये जब पॉइंट पूछे जाते हैं तो इन पॉइंटों को कवर करना होता है। दूसरा, आप अगर निबंध लिखना चाहें तो मूल्य वृद्धि यानी एक ज्वलंत ज्वलंत समस्या आ चुकी है, जो कि आप अभी देख रहे हैं आज के समय में महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। पेट्रोल और डीजल के दाम तो आप आए दिन सुनते हैं, जहाँ पे अभी अभी पिछले साल तक ये पैंसठ साठ सत्तर रुपये तक था, आज सौ रुपये पार कर चुका है। और इसी तरह से आपका जो एक मस्टर्ड ऑयल है यानी कि सरसों का तेल, उसके भी आंकड़े बहुत ज़्यादा हाई जा रहे हैं, दो सौ रुपये लीटर से ऊपर जा रहा है। तो ये जो है इसके ऊपर आप बता सकते हैं, इसमें प्रस्तावना, महंगाई के कारण, महंगाई की जो है दुष्प्रभाव क्या हो सकते हैं, मूल्य वृद्धि की समस्या का समाधान और उपसंहार, इस तरह से ये आपको जो है करना है सॉल्यूशन। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आपका जो है, आप चाहें तो उन दोनों को यहाँ लिख करके फिर आप लिख सकते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे, उसी में आपके जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की अवधारणा क्या है, लिंग अनुपात कम होने के कारण क्या है, स्त्री शिक्षा का महत्व एवं उपाय बता सकते हैं, और घ है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान एवं उसका उद्देश्य क्या है और उपसंहार। अगर ये भी नहीं करना चाहते तो आपका विद्यार्थी जीवन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है समय का सदुपयोग। इसकी प्रस्तावना, समय के सदुपयोग की ज़रूरत, समय के सदुपयोग के लाभ, समय के दुरुपयोग से हानि और उपसंहार को लिखना होगा। तो इस तरह से आप अगर इन पैसेज को तैयार करते हैं तो आसानी से आप अपना जो Exam Paper बढ़िया कर पाएंगे। उसके बाद में आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है, स्वयं को राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय बसंतपुर का विद्यार्थी दर्शील मानते हुए अपने प्रधानाचार्य को पुस्तकालय की व्यवस्था सुधारने हेतु प्रार्थना पत्र आपको लिखना है। अथवा में आया है आ, आप आगरा निवासी अल्पेश हैं, अजमेर में अध्ययन कर रहे अपने छोटे भाई रमेश को एक पत्र लिखिए जिसमें अध्ययन के साथ साथ खेलों में भाग लेने की सलाह दी गई हो, या नहीं कि देना है आपको। उसके बाद में खंड स शुरू होता है। खंड स में सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया, संज्ञा की परिभाषा बताइए। क्वेश्चन नंबर छः जो है, निम्नलिखित में से पुरुषवाचक सर्वनाम नहीं है, कौन सा नहीं है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें से आपको बताना है कि पुरुषवाचक सर्वनाम कौन सा नहीं है। उसके बाद सातवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द अन्य उपसर्ग से निर्मित नहीं है? देखिए कभी भी क्वेश्चन पढ़े तो नहीं है ना, इसमें बहुत ज़्यादा छुपा होता है, तो इसको बहुत ध्यान रखना है। कभी भी आप क्या कभी कभी गलती से लगा देते हैं आंसर और वो हो जाता है गलत। तो नहीं है तो नहीं वाला ही आपको ऑप्शन ढूंढना है, यानी कि तीन सही है एक गलत है। उसके बाद में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है इक प्रत्यय से बनने वाले कोई चार शब्द आपको बताने हैं। प्रत्यय है और उपसर्ग दोनों को ध्यान रखना है, कभी आप उपसर्ग, उपसर्ग लगा दो, यहाँ पे प्रत्यय की बात हो रही है, ठीक है। प्रत्यय उपसर्ग मतलब जो आगे लगता है और प्रत्यय जो पीछे लगता है, ठीक है। तो आपको बताना है कि प्रत्यय लगा करके एक, तो जैसे साप्ताहिक हो गया, दैनिक हो गया, इस तरह से आप चार शब्द बना सकते हैं। उसके बाद में नौवां क्वेश्चन है, यहाँ पे सत्रांश शब्द का सही संधि विच्छेद कौन सा है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में से आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद में दसवां जो क्वेश्चन है, यहाँ पे उप उहापोह में होना मुहावरे का अर्थ आपको जो है बताना है, ठीक है। अर्थ यहाँ मतलब उत्तर, तो ये आपको बता देना है। इसके बाद में ये थोड़ा सा एक नया आया है उहापोह, ठीक है, उहापोह में होना। इसके बाद में द सेक्शन शुरू होता है। द सेक्शन में जो आया है क्वेश्चन उसकी बात करें तो यहाँ पे पूछा गया द सेक्शन में निम्नलिखित गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो एक तो ये है, हम कनखियों से नवाब साहब की ओर देखते रहे, ठीक है। और उसके बाद में ये नवाब साहब वाला जो चैप्टर है आपका वो वाला है, उसमें से ही आपका गद्यांश लिया गया है और इसको आपको व्याख्या करनी है, सप्रसंग करनी है। इसका अथवा पार्ट में जो आया है, अब हालदार साहब जी की बात कुछ कुछ समझ में आई, ये हालदार साहब वाले चैप्टर कैप्टन वाले में से लिया गया है, अथवा में ये है। तो दोनों में से किसी एक को आपको करना है, तो दोनों में से किसी एक को आपको क्या करना है, सप्रसंग व्याख्या, ठीक है। यहाँ पर ये यहाँ तक आइडिया तक है लिखा हुआ। इसके बाद में बारहवां जो क्वेश्चन है, बारहवें क्वेश्चन में निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है। वो गद था, अब पदा, यानी कि आपका आ गया कविता, कविता की व्याख्या करनी है आपको। तो कविता जो दी गई है, एक तो दी गई है हमारे आ, हरी हारिल की लकड़ी, यानी कि ये कृष्ण वाला और राधा वाला जो चैप्टर है उसमें से लिया गया है, गोपियों वाला। उसके बाद में अथवा में जो है उज्ज्वल गाथा कैसे गाऊं मधुर चांदनी रातों की, इस तरह से ये चैप्टर आपका है, उसमें से लिया गया है। तो इसको आपको बताना है कि इसका सप्रसंग व्याख्या क्या होगा। इसमें सप्रसंग व्याख्या में बस इतना, पहले प्रसंग लिखेंगे तो उसमें लिखना होता है कि ये कविता कहाँ से ली गई है और कौन से पार्ट से ली गई है और उसके कवि जो है कौन है। उसके बाद में व्याख्या जो मतलब इस लाइन को पूरी तरह से समझा सकें वो व्याख्या हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, निबंध नात्मक जो प्रश्न है उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर तो तेरहवां नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, साहस और शक्ति के साथ विनम्रता हो तो बेहतर है, इस कथन पर अपने विचार जो है आपको लिखने हैं। अथवा में अगर आप ये नहीं करना चाहते तो दूसरा भी इसका अथवा पार्ट है, आपको ये करना होगा, बिना विचार घटना और पात्रों के भी क्या कहानी लिखी जा सकती है, यशपाल के इस विचार से आप कहाँ तक सहमत है, ये आपको बताना है। इसके बाद में लघु उत्तरात्मक प्रश्न जो है यहाँ पर आ गया आपका चौदह नंबर, कवि बादल से फुहार रिमझिम या बरसने के स्थान पर गरजने के लिए क्यों कहता है, ये आपको बताना है, ठीक है। इसके बाद पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया पान वाले का रेखा चित्र प्रस्तुत करना है, यानी कि वो कैसा था देखने में, ठिगना था, मोटा था, पेट उसकी निकली रहती थी, हंसमुख था स्वभाव से, इस तरह से आप उसको बताओगे, जो कि मैं पहले भी दूसरे जो सॉल्यूशंस हैं उनमें करवा चुका हूँ और इस इनका भी सॉल्यूशंस मैं जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा, चिंता करने की आपको आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। पहले मैं आपके मॉडल पेपर सॉल्व करवाऊंगा, उसके बाद में ये सारे के सारे पेपर्स भी। तो यहाँ पर अभी अति लघु उत्तरात्मक प्रश्न जो है एक नंबर के पूछे गए हैं। एक नंबर के प्रश्न में सोलहवां नंबर जो प्रश्न पूछा गया है, नेताजी का चश्मा कहानी के लेखक का नाम आपको बताना है। सत्रह नंबर क्वेश्चन को पूछा गया है, बाल गोविंद भगत कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे, आपको याद भी होगा अच्छी तरीके से। अठारह नंबर है, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद में तुलसीदास की भाषा कौन सी है, ये आपको बताना है। उसके बाद में उन्नीस नंबर जो क्वेश्चन है, कवि निराला का पूरा नाम आपको बताना है। क्या ज़बरदस्त क्वेश्चन पूछा है, कवि निराला का पूरा नाम आपको बताना है। बाईस बीस नंबर जो क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद का कवि जयशंकर प्रसाद का कवि परिचय लिखना है। ये दो नंबर का है, ध्यान रखना है। तो थोड़ा सा कवि परिचय आपके बारे में, इसके बारे में लिख देना है कि उनका जन्म कब हुआ और उनकी मृत्यु कब हुई और उनकी एक दो रचनाएं, बस ज़्यादा नहीं लिखना है आपको। इक्कीस नंबर जो क्वेश्चन है, और देखते ही देखते नई दिल्ली का कायापलट होने लगा। नई दिल्ली के कायापलट के लिए क्या क्या प्रयत्न किए गए होंगे, ये आपको बताना है कि वहाँ पे दीवारें पेंट वेंट करने लग होने लगी और सड़कों की लाइटें चेंज होने लगी, उस तरह से आप इसमें बता देंगे। बाईस नंबर जो क्वेश्चन है, गांव के बच्चे प्राय किस प्रकार से के खेल खेला करते थे, बाईस नंबर क्वेश्चन इस तरह से आपको देना है। इसके बाद में आपका जो तेईस नंबर जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है लेखक का असली नाम क्या था। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको चूज़ करके बताना है कि लेखक का असली नाम क्या था। तारकेश्वर नाथ था, धनपत राय था, नीरज सहाय था या कमलनाथ था। तो इस तरह से ये आपका जो नागौर ज़िले में आज पेपर हुआ है वो मैंने आपको दिखाया है, ताकि आप लोग इसके प्रश्न तो याद करें करें। अगर इनमें से आपने कोई प्रश्न छूटा गया, मतलब आपने क्या है सब कुछ तो याद किया होगा, लेकिन शायद हो सकता है ये प्रश्न नहीं पूछे होंगे आपने या नहीं पढ़े होंगे, या फिर आपको पता नहीं होगा कि किस टाइप का पेपर बनेगा, तो आप इसको देख करके अपनी आसानी से तैयारी कर सकते हैं।
ऑलरेडी मैं हिंदी का मॉडल पेपर आपका सॉल्व कर चुका हूँ, उसको देख करके भी तैयारी करना, उसमें भी अच्छे क्वेश्चन हैं और ये पेपर भी आप देख करके तैयारी करिए तो आपका पेपर बेस्ट से बेस्ट हो जाएगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिली होगी। Thank you very much for watching this video. Have a good day and best of luck for your next coming exams.